हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज के इस video mein aap लोग देखने वाले हैं ITI Admission ke samay कौन कौन से Documents लगेंगे ना, यानी कि यदि आपको कॉलेज मिल चुका है और फाइनली आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो आपको कौन कौन से Documents लेकर कॉलेज पे पहुंचने होंगे, ये सभी हम video में बात करने वाले हैं। यदि आपको इनमें से एक भी डॉक्यूमेंट छूट जा रहा है या नहीं है तो हो, हो सकता है आपको एडमिशन नहीं मिल पाए, इसलिए इस video को अंत तक जरूर देखिएगा और इस video को अधिक से अधिक शेयर करिएगा उन दोस्तों के पास जो कि ITI में एडमिशन लेने वाले हैं या ITI में लेन, एडमिशन लेने जा रहे हैं, उनको पता नहीं कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जाएं, तो उनको भी ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा कि उनको भी सहायता मिल पाए। और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को Subscribe करिए कि आने वाली सभी ITI से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल पाए। चलिए सबसे पहले video को स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए। तो आप लोग देखने वाले हैं Documents verification में, Documents verification में कौन-कौन से Documents लगने वाले हैं। चलिए देखिए, यहाँ पे जो Documents लगने वाले हैं वो ITI में यदि आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं तो उस समय आपका डॉक्यूमेंट्स verification में कौन-कौन सा Documents लेना है, कौन-कौन से Documents ओरिजिनल लेकर जाना है, कौन-कौन से फोटोकॉपी लेकर जाना है। ये सबसे पहला जो है ये पासपोर्ट साइज कलर फोटो है, ये छः फोटोकॉपी, सॉरी छः फोटो लेकर जाना है आपको कलर, ठीक है, रंगीन फोटो आपको कितना ले जाना है, छः फोटो ले जाना है। उसके बाद दूसरे नंबर पे आपको ले जाना है अलॉटमेंट लेटर। अलॉटमेंट लेटर क्या है, जो आपको कॉलेज मिला हुआ है, जो जिसे कॉल लेटर बोलिए, उसका प्रिंट आउट करा के ले जाना है। जो कॉलेज आपको मिला है जिसमें ट्रेड वगैरह और आपका कॉलेज दिखाई दे रहा है, वो आपको अलॉटमेंट लेटर लेके जाना है। तीसरे नंबर पे लेके जाना है टेंथ और एट्थ का मार्कशीट, टेंथ और एट्थ का मार्कशीट। चौथे नंबर पे टेंथ और एट्थ का सर्टिफिकेट, ठीक है, मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों लेकर जाना है। और ITI online form print out, यानी कि जो आपने ऑनलाइन फॉर्म भरा था उसका प्रिंट आउट करा लीजिए, उसको भी लेकर जाना है। यदि आपका नहीं होगा तो आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, आवेदन प्रिंट आउट करके वेबसाइट पे दिया रहेगा, वहाँ से निकाल सकते हैं। सिक्स नंबर पे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, टीसी ओरिजिनल लेकर जाना है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र आपको लेके जाना है। उसके बाद आपको मेडिकल सर्टिफिकेट ले जाना है, कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि आपको अपनी कैटेगरी का सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र लेकर जाना है। दसवें नंबर पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि निवास प्रमाण पत्र, कहाँ के आप निवासी हैं वो आपको लेकर जाना है। और उसके बाद आपको ले जाना है आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड। उसके बाद ट्वेल्व नंबर पे अदर जो Documents हैं जैसे कि ई डब्ल्यू एस हैं या स्पोर्ट कोटा है या आर्मी कोटा है या इंडस्ट्रियल नॉमिनी सर्टिफिकेट है या इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस, कोई भी अदर Documents है वो आपको लेकर जाना है। चलिए अब बात करते हैं कौन-कौन से Documents आपको ओरिजिनल वहाँ जमा करना होगा और कौन-कौन से फोटोकॉपी ले जाना है और कितने फोटोकॉपी ले जाना है। तो पासपोर्ट साइज कलर फोटो ये छः रख लीजिएगा। अलॉटमेंट लेटर आपको जो अलॉटमेंट लेटर है वो लेकर जाना है, एक फोटोकॉपी भी लेकर जाइएगा उसका।
मार्कशीट का फ़ोटोकॉपी लेकर जाना है, सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपी लेकर जाना है और ओरिजिनल भी लेकर जाना है, ठीक है। इन सभी Documents को आपको ओरिजिनल लेकर जाना है और कौन कौन सा आपको फ़ोटोकॉपी कराना है तो सबका एक एक फ़ोटोकॉपी भी करा लीजिएगा। कौन कौन सा ओरिजिनल जमा हो जाएगा तो देखिए अलॉटमेंट लेटर आपका जमा हो जाएगा, मार्कशीट और सर्टिफिकेट ये फ़ोटोकॉपी जमा होगा, लेकिन आपका चेकअप ओरिजिनल से करेंगे कि आपका सर्टिफिकेट सही है कि नहीं। फिर प्रिंट आउट आपको ले जाना है, ये जमा हो जाएगा। टीसी आपको ओरिजिनल ले जाने हैं ना, फ़ोटोकॉपी करा के एक रख लीजिएगा, लेकिन आपका टीसी ओरिजिनल वहाँ पे जमा हो जाएगा। कैरेक्टर सर्टिफिकेट यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र जो स्कूल से बनवा के ले जाएंगे वो भी आपका वहाँ पे ओरिजिनल जमा हो जाएगा। मेडिकल सर्टिफिकेट आपका ओरिजिनल रहेगा, वो भी जमा हो जाएगा ओरिजिनल। कास्ट सर्टिफिकेट आपको ओरिजिनल ले जाना है, एक फ़ोटोकॉपी भी ले जाना है और वो आपका जमा हो जाएगा, फ़ोटोकॉपी जमा हो जाएगा ना, ओरिजिनल नहीं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपी जमा हो जाएगा, फ़ोटोकॉपी करा के ले जाएगा। आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी करा के ले जाइएगा और वो भी जमा हो जाएगा ना, आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी भी। और अदर जो Documents है वो भी आपको फ़ोटोकॉपी करा के ले जाने हैं, ठीक है। तो आपको सभी फ़ोटोकॉपी करा लीजिएगा, जिसमें आपका ओरिजिनल टीसी, कैरेक्टर सर्टिफिकेट ये और मेडिकल सर्टिफिकेट ये ओरिजिनल जमा हो जाएंगे, बाकी का फ़ोटोकॉपी जमा होगा। तो मुझे उम्मीद है कि ITI में जो भी Admission लेने वाले हैं उनको Documents verification की सारी प्रोसेस, कौन-कौन से Documents लेकर जाना है वहाँ पे, आपको समझ में आ गया होगा। video अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और जितने भी आपके दोस्त हैं जिनको Documents verification में दिक्कत हो रहा है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाएं, इस video को ज़रूर शेयर करिएगा उनके साथ। आज के video में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye. Thanks for watching this video.